दोस्तों, अगर आप बिहार बोर्ड से इंटर का फाइनल एग्जाम 2024 में दिए हैं तो आपके रिजल्ट को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर के आ चुकी है, क्योंकि यहाँ पर जो आप लोगों का रिजल्ट जारी किया जाएगा उसके तारीख का ऐलान कर दिया गया है कि कब आप लोगों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर जो आप लोगों का टॉपर वेरिफिकेशन होगा, टॉपर लिस्ट जारी होगा, उसके तारीख का भी ऐलान कर दिया गया है कि कब आप लोगों का टॉपर लिस्ट जारी होगा, कब से आपका टॉपर वेरिफिकेशन होगा। तो संपूर्ण जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताएंगे कि कब आप लोगों का रिजल्ट जारी होने वाला है। तो वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा और वीडियो का आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी किए आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि अभी यहाँ पर आप देखेंगे उसके लिए दो पेपर कटिंग निकल करके आया हुआ है, जिसमें यहाँ पर जानकारी दिया गया है कि आप लोगों का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, कब से आप लोगों का टॉपर वेरिफिकेशन होगा। तो जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे ये जो पेपर कटिंग है वो प्रभात खबर का आज ही का है और इस पेपर कटिंग में यहाँ पर आप देखेंगे तो ऊपर में ही जानकारी दिया गया है, आज समाप्त हो जाएगा इंटर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन, 20 मार्च तक रिजल्ट देने की तैयारी, मार्क्स वेरिफिकेशन के बाद 11 मार्च से हो सकता है इंटरव्यू। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारे पास एक और पेपर कटिंग मौजूद है जो कि आज ही के डेट में जारी किया गया है हिंदुस्तान के तरफ से। इस पेपर कटिंग में यहाँ पर आप देखेंगे तो जानकारी दिया गया है इंटर मूल्यांकन कार्य आज होगा खत्म, रिजल्ट 20 तक। यानी कि दोस्तों यहाँ पर दोनों पेपर कटिंग में सेम जानकारी को बताया गया है कि इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन जो है आज समाप्त कर लिया जाएगा। आप लोगों का जो रिजल्ट है वो 20 मार्च तक जारी होने की संभावना है। अब चलिए हम यहाँ पर देखते हैं कि टॉपर वेरिफिकेशन कब शुरू होगा और कितना कॉपी का मूल्यांकन हो चुका है, कितना कॉपी का मूल्यांकन अभी बाकी और कब तक आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट जारी होगा, क्योंकि यहाँ पर जो जानकारी दिया गया है वो संभावित तिथि बताया गया है कि 20 मार्च तक आप लोगों का रिजल्ट जारी होने की संभावना है। और इसी पेपर कटिंग में यहाँ पर आप नीचे में देखेंगे तो यहाँ पर पूरी विस्तार से जानकारी दिया गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना की ओर से इंटर वार्षिक परीक्षा 2024 की कॉपी का मूल्यांकन कार्य 4 मार्च को पूरा हो जाएगा। यानी कि दोस्तों आज ही के डेट में यहाँ पर आप लोगों के कॉपी का मूल्यांकन समाप्त होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया इस बार मूल्यांकन कार्य में अधिक शिक्षक लगाए गए थे, इसके कारण कई विषयों का मूल्यांकन कार्य समाप्त हो गया है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट का कॉपी मूल्यांकन का काम पूरा कर लिया गया है, कुछ ही कॉपी का मूल्यांकन करना बाकी है जो कि आज सारा कॉपी का मूल्यांकन समाप्त कर लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है अंग्रेजी व हिंदी की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन समाप्त नहीं हुआ है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है साइंस व आर्ट्स के कुछ विषयों का मूल्यांकन कार्य बाकी है। समिति ने कहा कि हर हाल में तय समय पर मूल्यांकन कार्य समाप्त कर लेना होगा। मूल्यांकन कार्य 24 फरवरी से शुरू हुआ था। अगर कुछ उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन बाकी रहता है तो 6 या 7 मार्च तक हर हाल में मूल्यांकन कार्य समाप्त करना होगा। वहीं 11 मार्च से टॉपर के इंटरव्यू की तैयारी समिति की ओर से की जा रही है।
और अब यहाँ पर जानकारी दिया गया है, मूल्यांकन कार्य एक ही पाली में नौ बजे से शाम पाँच बजे तक किया जा रहा है। मूल्यांकन समाप्त होने के बाद अंक सत्यापन होगा। इसके बाद टॉपर का इंटरव्यू ग्यारह मार्च से किया जाना संभावित है। यहाँ पर जो आप लोगों का टॉपर का वेरिफिकेशन हो ग्यारह मार्च से संभावित तिथि बताया जा रहा है कि ग्यारह मार्च से आप लोगों का टॉपर वेरिफिकेशन होगा। हो सकता है कि इससे पहले भी आपका टॉपर वेरिफिकेशन का काम शुरू किया जा सके या इससे एक दो दिन बाद भी शुरू किया जाए। ये जो ग्यारह मार्च डेट रखा गया है, यह संभावित डेट है। उसके बाद बताया गया है साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के बाद फाइनल रिजल्ट पर मुहर लगेगी। इंटर का रिजल्ट 20 मार्च तक जारी करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके अलावा यहाँ पर जानकारी दिया गया है, मूल्यांकन केंद्रों पर प्राप्त अंक की ऑनलाइन एंट्री सेम डे कराई जा रही है। इंटरमीडिएट परीक्षा में इस बार तेरह लाख चार हजार तीन सौ बावन परीक्षार्थी शामिल हुए हैं। तो जैसा कि अभी आपने देखा, इस पेपर कटिंग में जानकारी दिया गया है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो 20 मार्च 2024 के आसपास जारी किया जाएगा, लेकिन मेरा मानना है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो 15 मार्च 2024 के आसपास जारी किया जाएगा। हो सकता है कि आपका जो रिजल्ट है वो 15 मार्च को जारी किया जाए, 16 मार्च को जारी किया जाए या 14 मार्च को जारी किया जाए, लेकिन इन्हीं तीनों डेट में से किसी भी एक डेट को आपका रिजल्ट जारी होने वाला है। तो बिहार बोर्ड द्वारा इंटरमीडिएट का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, जिसके विषय में संपूर्ण जानकारी बताएं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।